हलो दोस्तों कैसे हो तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जुवेरियास कार्डन में हैं मैं आद बात करने वाली हूँ यह ब्यूटिफुल प्लांट कैने लिली की बहुत सी डिफरेंट वराइटी होती है यह ब्यूटिफ हैं इनके लीफ देखिए की प्यारे होते हैं और इसमें कई कलर के फुल होते हैं यह प्लांट बहुत थी हौडी प्लांट हैं आप इसको बहुत इजी से लगा सकते हैं और इसको ज्यादा केर करने की भी ज़रूरत नहीं होती इसको रूट से निकाल भी दें तो बाके जो भी रूट होते हैं इनसे फिर प्लांट आ जाते हैं इनके बल्प होते हैं उसको राइजोन भी कहते हैं इसके बेबी प्लांट भी निकलते रहते हैं अगर जम्र जमीन में लगाएं तो इसको फर्टिलेजर की ज्यादा जरूरत नहीं होती अगर हम पार्ट में लगाएं तो फिब्रारी के इंड में गोबर की खाद दे सकते हैं अगर पानी की बात करेंगे तो डैली इसको पानी दे दिया करें ज्यादा वाटरिंग ना करें अब मैंने इसको 7-8 इंचस के पार्ट में लगाई हूँ मैं इसको हाफ लिटर से कम पानी डैली देती हैं यह मिटी में हमेशा नमी बरखरार रहनी चाहिए और इसके फ्लावर सुक जाएं तो इसकी स्टिक को कट कर दिया करें इसके नए दूसरे बेबी प्लावर निकल आते हैं और इसके बेबी प्लावर भी फ्लावरिंग के लिए रेडी हो जाएंगे बहुत तेजी से यह प्लावर बढ़ता है देखिए कितने फ्रेश हैं अगर ज्यादा गर्मी है तो नेटे नीचे रख दें नहीं तो इनके लीव बन हो जाएंगे यह प्लावर को तीन चार घंटे की धूप चाहिए होती है और सन में नहीं रखेंगे तो ग्रोथ तो जरूर होगी पर फ्लारिंग नहीं होगी अगर फ्लॉरिंग चाहिए तो सुभों की तीन से चार घंटे की दूप में जरूर रखें और हाँ विंटर में इसकी ग्रोथ थोड़ी रुख जाएगी जैसे ही फिब्रारी स्टाट होगा फिर से ग्रोथ ले लेगा पर ये पौदा मरता नहीं है माशाला वैसे का वैसा ही रहता है उमीद करती हूँ आज की ये वीडियो यूसफुल रहेगी मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिस शुक्रिया